दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चनल में आज मैं आपको एक अनुखा फेक्ट बताने वाला हूँ बीते कुछ सालों में भारते रेलवे ने तेजी से तरक्की किये देश की रेलवे लाइन पर रोज लाखों लोगों को यहां से वहां ले जाती है इसी बीच सफर के दोरान आपने देखा होगा कि कई स्टेशन पर टंगे हुए बोड के नाम इन में कुछ नाम इतने अजीबों गरीब हैं कि जिने पढ़कर रागिरों की हसी छूट परती है आज हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसे ही अनोखे रेलवे स्टेशन के नाम के बारे में जिने सुनने के बाद आप कड़ा के मार कर हसने लगोगे तो शुरू करते हैं अपना वीडियो हाँ वीडियो को अन तक जरूर देखना आपको काफी मज़ा आने वाला है साथ साथ हसी भी आ रही होगी क्योंकि बीवी के सामने किसकी चलती है भाई तो दोस्तो बीवी के बाद साली का नाम तो आना बनता है दरसर राजस्थान की राजधानी जैपू डिविजन के अंत Agrat एक ऐसा स्टेशन आता है मद्द प्रदेश में होसंगाबाद जिले के अंतरगत नाखपूर रेलवे डिवीजन में सहली रेलवे स्टेशन स्थित है तो दोस्तों बीवी, साली और सहली तो इन सब के उपर बाप तो बनता ही है राजस्तान के जोदपूर के पास बाप रेलवे स्टेशन पढ़ता है यह रेलवे स्टेशन भारते रेलवे के उत्तर पक्षीमी रेलवे जोन के अंतरगत आता है जो अपने नाम के लिए काफी चर्चा में रहता है तो भाई सब स्टेशन आ गए तो नाना क्यों बाकी रहेंगे तो जी हाँ नाना रेलवे स्टेशन के चलते चलते आपको आपके नाना जी की जरूर याद आएगी यह स्टेशन राजस्थान के सिरोही पिंडवाडा नाम की जगह पर है इस railway station पर कई ट्रेने रुखती हैं यह railway station उदेपूर के सबसे करीब ही माना जाता है दोस्तों यह तो ठीक है अब मैं जानवरों के नाम पर railway station बताने जा रहा हूँ जी हाँ यह सुवर station है जो उत्रप्रदेश के रायपूर जिले में स्तित है सुवर station के बाद अपेश है बिल्ली station उत्रप्रदेश के सोनभद्र जिले में यह बिल्ली station मौजूद है यह अपने नाम की वज़े से बहुत ही प्रशिद्ध है और यहां काफी ट्रेने रुखती है बिल्ली स्टेशन के बाद आपके सामने मौजूद है भैसा रेल्वे स्टेशन यह उत्तर प्रदेश राजी के मोथरा जिले में आया हुआ स्टेशन है तो दोस्तो सुवर बिली के बाद आपके सामने है कुट्ता रेलवे स्टेशन यह करनाटा का स्टेट के कोडागू डिस्टिक में स्टिध है और अब हम बात करेंगे सब के हट के रेलवे स्टेशन की दारू पिने वाल लोगों के लिए यह नाम काफी अच्छा हो सकता है हला कि इस स्टेशन का दारू या स्वराप से कोई देना देना नहीं है लेकिन जारकांट हजारी बाग जिले में यह दारू नाम का स्टेशन काफी सुर्कियों में रहता है तो दोस्तो यह थे भारत के दस अजीबो गरीबो नाम वाले स्टेशन मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और आपको इसमें बहुत कुछ जानने को मिला होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ सेर करना ना भुले अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको फ्यूचर वीडियो की सारी जानकारी समय पर मिलती रहे हम आपके लिए ऐसे ही इंफोर्मेटी और इंट्रेस्टिंग वीडियो लाते रहेंगे आपका बहुत बहुत शुक्रिया फिरी मिलेंगे किस नए टॉपिक के सारी तब तक के लिए धन्यवाद